राम राम किसान भाइयों, मैं नितिन फिर से हाजिर हूँ आपके अपने चैनल Fertilizer ExperT में। किसान भाइयों, आज के जो हमारा टॉपिक है वो थोड़ा सा हट करके टॉपिक होने वाला है। थोड़ा सा हटके की बात मैं ये बता रहा हूँ किसान भाइयों कि हमारी जो फसलें हैं उन फसलों के अंदर फंगस का अटैक हमें सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है और किसान भाई जो हैं अपने खेतों के अंदर जो हैं फंगीसाइड के लिए सबसे ज़्यादा उपयोग में क्या लाते हैं, स्प्रे का उपयोग किसान भाई ज़्यादातर करते हैं। और स्प्रे का जब किसान भाई उपयोग करते हैं तो स्प्रे बिल्कुल ऐसा नहीं है कि बहुत ही शानदार रिजल्ट निकालते हैं, स्प्रे अच्छा रिजल्ट भी निकालते हैं, लेकिन कहीं कहीं पर स्प्रे जो हैं फेल भी हो जाते हैं। कुछ ऐसी फसलें भी किसान भाइयों होती हैं जिन फसलों पे जो हैं आप स्प्रे नहीं कर सकते या आप खेत के अंदर नहीं बढ़ सकते। जो लंबी अवधि की फसलें हैं या फिर बड़ी फसलें हैं उन फसलों के अंदर किसान भाई नहीं बढ़ पाते हैं। तो आज मैं आपको एक ऐसे फंगीसाइड के बारे में बताने वाला हूं कि इसके लिए आपको यदि आप स्प्रे नहीं कर सकते, आप खाद के अंदर मिला करके नीचे डालना चाहते हैं तो आप नीचे भी डाल पाएंगे, क्योंकि जैसे ही आप इसे यूरिया के साथ मिला करके या फिर बालू रेत के साथ मिला करके अपनी फसल के अंदर नीचे डालते हैं तो इससे भी जो हमारी फसल के अंदर फंगस लग रही होती है वो फंगस पूर्णतः ख़त्म हो जाती है और मात्र तीन से चार दिन के अंदर आपको अच्छे और शानदार रिजल्ट देखने को मिल जाते हैं। तो जिस फंगीसाइड के बारे में आज को आपको बता रहा हूँ काफ़ी सस्ता है, काफ़ी अच्छा है और बहुत ही अच्छे रिजल्ट किसान भाइयों ये आपको आपकी फसल के अंदर निकाल करके दे देगा। तो आपकी कोई भी फसल हो, किसी भी फसल के अंदर आप इसका उपयोग कर सकते हैं, क्योंकि सब किसान भाई स्प्रे नहीं कर सकते, क्योंकि स्प्रे जो है थोड़ा सा महंगा बैठता है, उन्हें मशीन भी बड़ी लानी पड़ती है और यदि छोटी वाली मशीन की सहायता से वो करते हैं तो स्प्रे करने में उन्हें थोड़ी सी दिक्कत होती है, या फिर यदि आपकी फसल बड़ी हो गई है तो उस कंडीशन में भी आप स्प्रे नहीं कर पाते। तो इसके लिए जो आपको उपयोग में लाना है वो उपयोग में लाना है सुमोटोमो कंपनी का हारू। जो हारू है, हारू के अंदर किसान भाइयों आपको टेबुकोनाजोल देखने को मिल जाता है, साथ में इसके अंदर सल्फर की मात्रा देखने को मिल जाती है, जो बहुत ही कमाल के फंगीसाइड हैं। यदि इन दोनों का कॉम्बिनेशन आप बालू रेत के अंदर मिला करके या फिर यूरिया के अंदर मिला करके अपनी फसल के अंदर कर देते हैं तो आपकी फसल को ये फंगस से पूर्णतः बचा देता है और फंगस से बचाने के साथ साथ आपकी फसल को हरी भरी रखने में, उसकी पैदावार बढ़ाने में इनके बहुत सारे रिजल्ट आपको देखने को मिल जाएंगे। जैसा कि आप सभी जानते ही हैं कि जो सल्फर है ये चार तरीके से हमारी फसलों के अंदर कार्य करता है, कीटनाशक के रूप में भी, फंगीसाइड के रूप में भी, खाद के रूप में भी, और किसान भाई हमारी मिट्टी की उर्वरकता शक्ति बढ़ाने में भी इसका बहुत बड़ा हाथ देखने को मिलता है। तो इन दोनों की जो मात्रा आपको लेनी है प्रति एकड़ के दर से मैं आपको बताऊंगा कि कितनी मात्रा आप इसकी ले सकते हैं। तो आपको लगभग एक किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से सुमोटोमो के हारू को ले लेना है और इसे बालू रेत के अंदर या फिर खाद के अंदर मिला करके जड़ों के पास में इसे आप डलवा दीजिए, जिससे पूर्णतः अच्छी तरीके से जो है फंगस का अटैक हमारी फसल से ख़त्म हो जाएगा और हमारी फसल पहले की तरह अच्छी तरीके से ग्रोथ करनी शुरू कर देगी और उसकी बढ़वार बहुत शानदार हो जाएगी। साथ ही साथ आपकी पैदावार को ये पंद्रह से लेकर बीस प्रतिशत तक बढ़ाने की कोशिश करेगा, क्योंकि इसके अंदर सल्फर दी गई है, टेबुकोनाजोल दिया गया है, तो फंगस तो हटेगी ही हटेगी, फंगस के साथ साथ हमारी फसल की पैदावार, उसकी बढ़वार भी होगी। तो उम्मीद है ये वीडियो मेरे किसान भाइयों को काफ़ी पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को आप शेयर करना ना भूलें। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए सभी प्यारे किसान भाइयों को राम राम जी।